स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो लेक्चर में। इससे पिछली वीडियो में हमने क्लोज नंबर फोर तक कंप्लीट कर लिया था। आज हम नेक्स्ट करेंगे बिजनेस आवर्स के बारे में। आपके जो किसी भी पोस्ट ऑफिस में काम काज के घंटे होते हैं या कार्य का जो समय होता है उसके बारे में। तो यहाँ पे सबसे पहले बोला गया है क्लोज नंबर फाइव में नॉर्मल वीक डेज। अब नॉर्मल वीक डेज क्या होते हैं आपके? मंडे टू फ्राइडे, ठीक है, मंडे टू फ्राइडे होते हैं आपके नॉर्मल वीक डेज। और सैटरडे वाले दिन जो पोस्ट ऑफिस में काम होता है उसके जो वर्किंग आवर्स होते हैं वो अलग होते हैं। तो यहाँ पे क्लोज नंबर फाइव में क्या आता है हमारे पास? नॉर्मल वीक डेज में आपका जो काम होता है पोस्ट ऑफिस में। Clearly notified hours at every post office and RMS offices. तो जितने भी आपके पोस्ट ऑफिस हैं, डाकघर है या रेलवे मेल सर्विस के कार्यालय हैं, वहां पर क्लियरली क्या अधिसूचित कर दिया जाता है? Business transacted with public, mails delivered and dispatch. तो उन काम के घंटों को अधिसूचित कर दिया जाता है जिसके दौरान क्या होता है कि जनता से लेन देन किया जाता है। उसके बाद क्या बोला गया कि जो डाक होती है उसका वितरण किया जाता है और उसका प्रेषण किया जाता है, उसको क्लियरली नोटिफाई कर दिया जाता है प्रत्येक पोस्ट ऑफिस और आरएमएस ऑफिस के द्वारा। उसके बाद बोला गया है कि public business hours fixed with regard to, जो पब्लिक बिजनेस आवर्स होते हैं वो किसके रिगार्ड से उनको फिक्स किया जाता है, यानी कि किसके आधार पर उनको फिक्स किया जाता है। तो लोकल कन्वीनियंस, आपका जो लोकल कन्वीनियंस होगा उसके आधार पर, arrival and departure timing of mail, जो आपकी मेल है उसके अराइवल के ऊपर जो आ रही है उसका टाइम और जो डिपार्चर यानी कि उसको जब भेजा जा रहा है उसके आधार पर जो पब्लिक बिजनेस आवर्स होते हैं उनको फिक्स किया जाता है। उसके बाद आती है हमारे पास वर्किंग आवर्स की बात, यानी कि आपके कामकाज के घंटे कितने समय के लिए कौन सा काम किया जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे बोला गया कि for references, inquiries, sale postage stamps and stationery, grant certificate of posting. तो अगर कोई भी आपने रेफरेंस चाहिए, आपको इंक्वायरीज करनी है अभी किसी आर्टिकल के लिए, आपको पोस्टेज स्टैम्प्स के लिए आपको चाहिए, स्टेशनरी आपको खरीदनी है, या फिर सर्टिफिकेट ऑफ पोस्टिंग ग्रांट करने के लिए आपके जो किसी भी पोस्ट ऑफिस में वर्किंग आवर्स रहते हैं वो रहते हैं entire working hours of the office, यानी कि जितने समय के लिए आपका ऑफिस खुला है उतने समय ये सारे काम होते रहेंगे। उसके बाद बोला गया हमारे पास कि booking registered insured articles and VP articles. अब आपके जो रजिस्टर्ड आर्टिकल्स हैं, आपके पंजीकृत पत्र जो होते हैं, बीमित पत्र हो गए, या फिर आपके वैल्यू पेबल जो पार्सल होती हैं या वैल्यू पेबल पोस्ट है, इनको बुक करने के लिए आपके जो वर्किंग आवर्स रहते हैं वो सिक्स टू सेवन आवर्स, यानी कि छह से सात घंटे के लिए पोस्ट ऑफिस में ये काम होता है। Five hours on Saturday up to three P M. अब ये आ गया हमारे पास for about six to seven hours normal week days में, यानी मंडे टू फ्राइडे। अब सैटरडे वाले दिन यही काम जो छह से सात घंटे के लिए हो रहा है, सैटरडे वाले दिन यही काम सिर्फ पांच घंटे के लिए किया जाएगा। और कितने बजे बंद कर दिया जाएगा? तीन बजे बंद कर दिया जाएगा।
Issue money order, sale and payment of postal order, उसके बाद saving and post office certificate, payment of phone bills. Money order issue करने के लिए, उसके बाद हमारे पास जो पोस्टल ऑर्डर होते हैं उनकी पेमेंट या फिर उनको बेचने के लिए सेविंग वाला काम, पोस्ट ऑफिस सर्टिफिकेट्स हो गए आपके, या फिर आपके जो फोन बिल होते हैं उनके भुगतान के लिए जो पोस्ट ऑफिस में काम करने के घंटे होते हैं फॉर अबाउट फाइव आवर्स। तो ये काम जो है नॉर्मल वीक डेज में मंडे टू फ्राइडे पाँच घंटों के लिए किया जाएगा। थ्री आवर्स ऑन सैटरडे, शनिवार वाले दिन यही काम सिर्फ तीन घंटों के लिए किया जाएगा और दोपहर के एक बजे इसको बंद कर दिया जाएगा। Post office in charge of extra departmental agent kept open for maximum period of, तो यहाँ पे जीडीएस की बात की गई है, एक्स्ट्रा डिपार्टमेंटल एजेंट के अंडर जो पोस्ट ऑफिस होता है वो कितने मैक्सिमम आवर्स के लिए खुला रहता है, तो सिर्फ पांच घंटों के लिए मैक्सिमम, और मिनिमम हमने किया था फोर आवर्स के लिए। Arrangements in more, most stationery RMS offices for booking registered articles, are registered articles, उसके बाद हमारे पास sale of postage stamps and stationery. तो हमारे पास जितने भी स्टेशनरी होते हैं आपके स्थिर कार्यालय, रेलवे मेल के जितने भी स्थिर कार्यालय होते हैं, तो मोस्ट स्टेशनरी आरएमएस ऑफिसेज में क्या होता है, किस चीज़ के अरेंजमेंट्स होते हैं, प्रावधान होते हैं, booking registered articles, RD articles, उसके बाद आपकी जो पोस्टेज स्टैम्प्स या स्टेशनरी होती हैं उनको सेल करने के अरेंजमेंट्स होते हैं। clause no. 7 क्या बोला गया यहाँ पे कि business done on Sunday and post office holidays, कि आपके रविवार वाले दिन और पोस्ट ऑफिस हॉलीडेज वाले दिन कौन कौन सा बिजनेस होता है। Except night post office all post office is closed. Night post office को छोड़कर, रात्रिकालीन डाकघर को छोड़कर जितने भी पोस्ट ऑफिस होंगे संडे और पोस्ट ऑफिस हॉलीडेज वाले दिन बंद रहेंगे। No clearance of letter street letter boxes, आपके जो लेटर बॉक्सेस होंगे, अब यहाँ पे एक पोस्ट बॉक्स की बात आती है, दूसरी आती है लेटर बॉक्सेस की बात। अब दोनों में क्या फर्क है? आपके जो लेटर बॉक्सेस होते हैं इसमें क्या होता है, आप पोस्ट करते हैं किसी भी आर्टिकल को, आप भेजने के लिए इनका यूज करते हैं। बट आपके जो पोस्ट बॉक्स होते हैं उनका क्या यूज होता है, जब भी आपको किसी ने आर्टिकल डिलीवर करने हैं, यानी कि अगर आपकी पोस्ट ऑफिस से कोई पोस्ट बॉक्स खरीदते हैं तो उसमें क्या होता है, आपको आर्टिकल्स आपके डिलीवर किए जाते हैं। और आपके जो लेटर बॉक्सेस होते हैं इनमें क्या किया जाता है, आपके जो लेटर होते हैं वो पोस्ट किए जाते हैं, यानी कि कोई अगर इनमें लेटर डालता है तो वो इनको पोस्ट कर रहा है, और अगर इसकी डिलीवरी लेनी है अब आपको लेटर्स की तो वो वाला जो होगा वो क्या होगा, आपका पोस्ट बॉक्स होगा। तो दोनों में आपको फर्क ध्यान में रखना है। Late letters posted in, late letters क्या होते हैं हमारे पास, ऐसे लेटर्स, ऐसे पत्र, अभी हमने पीछे पढ़ा कि हर एक वस्तु को पोस्ट करने के लिए पोस्ट ऑफिस में एक निर्धारित समय होता है, आपको उस निर्धारित समय के पहले आपको अपना आर्टिकल पोस्ट करना होता है, लेकिन उस निर्धारित समय के बाद भी आपको पोस्ट करने की सुविधा मिलती है, बट उसमें आपको क्या करना पड़ता है, उसमें आपको लेट फीस देनी पड़ती है।
उन आर्टिकल्स के ऊपर जिनके ऊपर लेट फीस दी जाती है उनको कहा जाता है लेट लेटर्स। अब लेट लेटर्स जो होते हैं इनको कहाँ पे पोस्ट किया जा सकता है? Letter boxes of RMS, railway mail service के जो लेटर बॉक्सेस होते हैं वहां पर, and at selected offices and letter boxes of mail vans of RMS, कुछ एक चुने हुए, चुने हुए डाकघरों में। उसके बाद रेलवे मेल सर्विस की वैन्स के लेटर बॉक्सेस में उनको पोस्ट किया जा सकता है। Franked articles can not be posted in all. तो फ्रैंक्ड आर्टिकल्स के बारे में, फ्रैंकिंग मशीन के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। तो यहाँ पे फ्रैंक्ड आर्टिकल का मतलब कि जिनके ऊपर भी डाक भार का जो भुगतान है वो फ्रैंकिंग मशीन की छाप से किया गया है, उसके इंप्रेशन से किया गया है, उनको लेटर बॉक्सेस में पोस्ट नहीं किया जा सकता है। उसके बाद आता है हमारा registered newspaper and packets of registered newspaper. तो यहाँ पे जो हमारे रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर होते हैं या फिर उनके जो पैकेट होते हैं accepted on Sunday plus post office holidays. तो यहाँ पे हमने बात की कि जो आपके लेट लेटर्स होते हैं उनको कहाँ पे पोस्ट किया जा सकता है। तो यहाँ पे आगे बात की गई है कि जो रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर है या फिर उनके पैकेट्स जो होते हैं उनको संडे और पोस्ट ऑफिस हॉलीडेज वाले दिन भी एक्सेप्ट कर लिया जाता है। और कहाँ कहाँ पे एक्सेप्ट किया जाता है? तो सबसे पहले प्रेस सॉर्टिंग ऑफिस में, उसके बाद रेलवे मेल सर्विस के ऑफिस में और तीसरा नाइट पोस्ट ऑफिस में। तो आपके जो प्रेस सॉर्टिंग ऑफिस हो गए, रेलवे मेल सर्विस ऑफिस हो गए और जो आपके रात्रिकालीन डाकघर हो गए, इनमें विदाउट लेट फीस, बिना किसी लेट फीस के इनको एक्सेप्ट कर लिया जाता है। और यहाँ पे हमारे पास जो लेट फीस होती है पोस्टिंग करने के लिए, हमने अभी पीछे किया कि लेट लेटर्स को कहाँ पे पोस्ट कर सकते हैं। तो हमारे जो लेट लेटर्स होते हैं उनके ऊपर क्या लगी होती है, लेट फीस लगी होती है। अब लेट फीस कैसे लगाई जाती है, अगर रजिस्टर्ड आर्टिकल है तो उसके ऊपर तीन रुपए लगेगी, अनरजिस्टर्ड आर्टिकल के ऊपर दो रुपए लेट फीस लगेगी। तो ये इंपॉर्टेंट है हमारे पास रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर और, अ, पैकेट्स ऑफ रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर, इनको संडे और पोस्ट ऑफिस हॉलीडेज वाले दिन बिना किसी लेट फीस के कहां पर पोस्ट किया जा सकता है। clause no. 8 में आता है हमारे पास पोस्ट ऑफिस हॉलीडेज। अब पोस्ट ऑफिस हॉलीडेज आपके डाकघरों में जो छुट्टियां होती हैं, अब आपके पोस्ट ऑफिस में टोटल जो हॉलीडेज होती हैं वो होती हैं 17। आप अपना कैलेंडर देख सकते हैं, आपके पास जो, जो हॉलीडेज होती हैं उनकी लिस्ट आती है, उसके ऊपर आप देख सकते हैं टोटल आपकी जो हॉलीडेज होती हैं वो होती हैं 17। अब ये 17 हॉलीडेज कौन कौन सी होती हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले आपकी आती है रिपब्लिक डे, 26 जनवरी को मनाया जाता है। उसके बाद इंडिपेंडेंस डे 15 अगस्त को, महात्मा गांधी जयंती, उसके बाद ईद उल जुहा या फिर बकरीद जिसे कहा जाता है, Muharram, Eid ul Fitr, Good Friday, Christmas day, Buddha Purnima, Nanak Jayanti और महावीर जयंती। अब ये 11 हॉलीडेज जो होती हैं, हम, हमने किया था 23 सर्कल्स के बारे में किया था, तो जितने भी आपके सर्कल्स हैं उन सभी में ये 11 हॉलीडेज एक साथ मनाए जाते हैं, यानी कि पूरे 11 दिन, ये वाली 11 हॉलीडेज वाले दिन सारे ही पोस्ट ऑफिसेज जो है बंद रहेंगे। और आपकी जो 6 और छुट्टियां बचती हैं, यानी कि टोटल 17 में से 11 तो एक साथ मनाई जाती हैं, जो अदर 6 बच जाती हैं vary from circle to circle, उनके लिए क्या है कि सर्कल टू सर्कल वो अलग-अलग होती हैं।
पेमेंट ऑफ पोस्टेज, अब यहाँ पे पेमेंट ऑफ पोस्टेज आपका जो डाक भार है, यानी कि आप अगर कोई भी आर्टिकल को पोस्ट करते हैं तो उसके ऊपर जो आप चार्जेस देते हैं उसको कहा जाता है postage charges. Clause number 9 में क्या आता है आपका desirability of pre payment of postage, डाक भार के पूर्व भुगतान की वांछनीयता, यानी कि आपको क्या फायदा मिलता है अगर आप डाक का पूरा भुगतान कर देते हैं, अगर पोस्टेज चार्जेस जो है आप पहले से ही पे कर देते हैं तो उससे आपको क्या फायदा मिलता है। Endeavour of post office forward earliest possible fast delivery of fully prepaid articles. तो पोस्ट ऑफिस का यह प्रयास होता है कि जितने भी आपके, अ, जिसने ऐसे आर्टिकल्स हैं जिनके ऊपर पोस्टेज चार्जेस जो है उनका पहले से ही भुगतान कर दिया गया है, उनको क्या किया जाता है, जल्दी से जल्दी जितनी जल्दी हो सके उनको फॉरवर्ड किया जाता है उनके डेस्टिनेशन की तरफ, उनके गंतव्य की तरफ। और उसके बाद fast delivery of fully prepared articles, और जितने भी फुली प्रीपेड आर्टिकल्स होते हैं उनकी फास्ट डिलीवरी यानी कि जल्द से जल्द क्या की जाती है, डिलीवरी की जाती है। पहली बात उनको जल्द से जल्द फॉरवर्ड किया जाता है और जितनी जल्दी हो सके उनकी डिलीवरी कर दी जाती है। दूसरे आते हैं हमारे पास अनपेड आर्टिकल्स जिनके, जिनके ऊपर आपने डाक भार का भुगतान नहीं किया है। No greater security, detention for purpose of taxing postage due on them, not issued along with special deliveries. अगर आप आर्टिकल्स को भेज रहे हैं और उसका भुगतान आप पहले से नहीं करते हैं, यानी कि आपकी उसकी प्री पेमेंट नहीं करते हैं, तो उसको ना ही आपके ट्रांसमिशन के दौरान कोई ज्यादा सिक्योरिटी दी जाएगी। डिटेंशन भी उसके, यानी कि उसको रोक के भी रखा जा सकता है, उसके ऊपर जो चार्जेस हैं उनको पूरा करने के लिए उनको रोका जा सकता है, और उसको ना ही स्पेशल डिलीवरीज के साथ, विशेष डिलीवरीज के साथ उनको ना ही इशू किया जाएगा डिलीवरी के लिए। तो अगर अनपेड आर्टिकल भेजते हैं तो ये सारा उसके साथ आर्टिकल के साथ हो सकता है। उसके बाद है clause number 10, postage stamps and stationery. Postage stamps यानी कि आपके डाक टिकट और आपकी जो स्टेशनरी होती है। Postage stamps, payment of postage तो issued by Indian post office under the authority of government of India. अब जो पोस्टेज स्टैम्प्स होती हैं इनका यूज किसके लिए किया जाता है? जो आपकी पोस्टेज स्टैम्प्स होती हैं पोस्ट ऑफिस में, उनका यूज आपकी जो डाक भार है उसके भुगतान के लिए किया जाता है। पेमेंट ऑफ पोस्टेज यानी कि डाक भार के भुगतान के लिए इनका यूज किया जाता है। अब इनको इशू कौन करता है? तो यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट है हमारे पास कि जो पोस्टेज स्टैम्प्स होती हैं इनको इंडियन पोस्ट ऑफिस के द्वारा यानी कि भारतीय डाक विभाग के द्वारा ही इशू किया जाता है। और किसकी अथॉरिटी के अधीन किया जाता है? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की अथॉरिटी के अधीन किया जाता है। उस दूसरी हमारे पास जो स्टैम्प्स आती हैं वो आती हैं रेवेन्यू स्टैम्प्स। रेवेन्यू स्टैम्प्स जो होती हैं इनको बेचने का काम पोस्ट ऑफिस के द्वारा किया जाता है, बट इनको इशू करने का काम सेंट्रल गवर्नमेंट करती है आपकी जो सेंट्रल गवर्नमेंट होगी वो रेवेन्यू स्टैम्प्स को इशू करेगी, पोस्ट ऑफिस के द्वारा सिर्फ इनको बेचा जाएगा। और can not use for payment of postage, और जो आपकी रेवेन्यू स्टैम्प्स होती हैं इनका आप यूज आपके जो डाक भार है उसके भुगतान के लिए नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पे दो प्रकार की हमने स्टैम्प्स कर ली, एक पोस्टेज स्टैम्प्स, दूसरी आ गई रेवेन्यू स्टैम्प्स। पोस्टेज स्टैम्प्स जो है पोस्ट ऑफिस के द्वारा ही इशू की जाती है, इंडियन पोस्ट ऑफिस के द्वारा इशू की जाएंगी, और रेवेन्यू स्टैम्प्स जो आपकी है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा इशू की जाएंगी। लेकिन ये जो आपकी पोस्टेज स्टैम्प्स हैं इनको अथॉरिटी जो है, यानी कि किसकी अथॉरिटी के अगर इन, अंडर इनको इशू किया जाएगा, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की अथॉरिटी के अंडर। और हमारे पास जो पोस्टेज स्टैम्प्स होती हैं इनका यूज किया जाता है पोस्टेज की पेमेंट के लिए, बट हमारे पास रेवेन्यू स्टैम्प्स का यूज नहीं किया जाएगा। फ्लैटली ब्यूरो, तो इनके बारे में भी, फ्लैटली ब्यूरो के बारे में भी हम फिर से एक बार पढ़ेंगे, आगे फिर से आएगा ये। In order to cater to the needs of philatelists and stamp collectors, जो डाक टिकट संग्रहकर्ता होते हैं उनकी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए फ्लैटली ब्यूरो की स्थापना की गई है। यानी कि आपके जो फ्लैटली ब्यूरो होते हैं ये किनके लिए, ऐसे व्यक्तियों के लिए जिनको शौक है कि डाक टिकट इकट्ठा करने का शौक है, उनके लिए हमारे पास क्या है, फ्लैटली ब्यूरो जो है इनकी स्थापना की गई है। ओवरसीज ऑर्डर्स, ओवरसीज ऑर्डर्स होते हैं आपके जो विदेशी ऑर्डर होते हैं, यानी कि अगर फॉरेन से कोई आपका फ्लैटली का ऑर्डर आता है तो उनको कहाँ पे निष्पादित किया जाता है, executed at Indian philatelic bureau, तो इनको बॉम्बे जीपीओ फ्लैटली ब्यूरो में एग्जीक्यूट किया जाता है, निष्पादित किया जाता है। क्लोज नंबर 12 है हमारे पास pre payment of postage in cash, नकद में डाक का पूर्व भुगतान। तो नकद में डाक का पूर्व भुगतान जो है in certain important post offices authorised by head of circle, तो ये कुछ एक इंपॉर्टेंट पोस्ट ऑफिसेज में है और इसके लिए कौन ऑथराइज करता है, तो ये हमारे पास ऑथराइज किया जाता है हेड ऑफ सर्कल के द्वारा, यानी कि pre payment of postage in cash जो है इसको ऑथराइज करने वाला कौन है, हेड ऑफ सर्कल यानी कि सीपीएमजी है। अभी हमारे पास जो pre payment of postage in cash है ये किसके लिए उपलब्ध है, फॉर फर्म्स एंड कंपनीज और other person who post very large number of unregistered packets. तो जितने भी हमारे पास फर्म्स और कंपनीज हैं जो बड़ी संख्या में, बड़ी संख्या में अनरजिस्टर्ड पैकेट, बिना पंजीकरण वाले पैकेट्स को बड़ी संख्या में पोस्ट करती हैं जो फर्म्स और कंपनीज, उनके लिए हमारे पास pre payment of postage in cash. अब यहाँ पे इनकी दी हुई है क्वांटिटी कितनी होनी चाहिए, minimum 500 at a time in big cities. अगर बड़े शहरों की बात की जाए, बड़े नगरों की बात की जाए तो मिनिमम 500 होने चाहिए अनरजिस्टर्ड पैकेट्स। और अगर हमारे पास स्मॉल टाउन्स की बात की जाए, छोटे नगरों की बात की जाए तो मिनिमम आपके 250 होने चाहिए।
Certain post office in Bombay, Kolkata, Madras, Nagpur, Delhi also authorised by head of circle for pre payment of postage in cash. तो कुछ एक पोस्ट ऑफिस हमारे पास बॉम्बे, कोलकाता, मद्रास, नागपुर, दिल्ली में भी हैं जिनको हेड ऑफ सर्कल के द्वारा अधिकृत किया गया है कि वो pre payment of postage in cash सुविधा का लाभ दे सकते हैं। तो इसके लिए जो मेन क्वेश्चन बनता है वो pre payment of postage in cash जो है किसके द्वारा ऑथराइज किया जाता है, तो हेड ऑफ सर्कल ही इसको ऑथराइज करेगा। उसके बाद बोला गया कि बट फॉर दिस, अब हमारे पास जो सर्टेन पोस्ट ऑफिस की हमने बात की, इनके लिए क्या बोला गया कि sender uses special registered journals and post minimum 50 articles. तो जो सेंडर होता है वो स्पेशल रजिस्टर्ड जर्नल का यूज करता है और मिनिमम 50 आर्टिकल्स पोस्ट करेगा। Some gazetted and high selection grade post offices also available for prepayment of postage in cash. But यहाँ पे जो ध्यान देने वाली बात है कि आपकी prepayment of postage in cash किसके द्वारा ऑथराइज की जाएगी, हेड ऑफ सर्कल के द्वारा की जाएगी। Facilities are provided for posting of letters on which prescribed late fee is paid during certain specific hours. तो हमने यहाँ पे पीछे भी पढ़ा है कि जो लेट लेटर्स होते हैं जिनके ऊपर लेट फीस लगी होती है उनको कहाँ कहाँ पे पोस्ट कर सकते हैं आप। तो letter boxes at R M S, railway mail service के जो लेटर बॉक्सेस होते हैं वहां पर, letter boxes at selected offices, कुछ एक हमारे पास सिलेक्टेड ऑफिसेज होते हैं वहां पर किया जा सकता है। Letter boxes of mail vans of R M S, railway mail service के लेटर बॉक्सेस जो होते हैं, रेलवे मेल सर्विस की जो वैन्स होती हैं उनके लेटर बॉक्सेस में भी पोस्ट किए जा सकते हैं। Facility of prepayment of postage in cash subject to certain conditions is available for. अब जो prepayment of postage in cash वाली फैसिलिटी है ये किस किस के लिए उपलब्ध है? Letters, inland letter cards, post cards, packets और अनरजिस्टर्ड पार्सल्स, इन सभी के लिए उपलब्ध है। उसके बाद हमारे पास जो स्पेशल रजिस्ट्रेशन एनवलप्स होते हैं प्रोवाइडेड बाय पोस्ट ऑफिस। तो सबसे पहली बात की जो स्पेशल रजिस्ट्रेशन एनवलप्स होते हैं यानी कि लिफाफे जो होते हैं ये किसके द्वारा इशू प्रोवाइड करवाए जाते हैं, उपलब्ध करवाए जाते हैं, पोस्ट ऑफिस के द्वारा करवाए जाते हैं। Used for transmission of registered articles only, और इनका यूज सिर्फ पंजीकृत पत्र जो होते हैं उनको पोस्ट करने के लिए किया जाएगा, आप अनरजिस्टर्ड आर्टिकल्स इनके थ्रू नहीं भेज सकते हैं। उसके बाद है हमारी फ्रैंकिंग मशीन, उसके लिए हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। फ्रैंकिंग मशीन वाला टॉपिक आपका इंपॉर्टेंट भी है और थोड़ा बड़ा टॉपिक है, तो इसके लिए हम नेक्स्ट वीडियो में सिर्फ फ्रैंकिंग मशीन वाला टॉपिक ही कवर करेंगे। Thank you.